नमस्कार, ek news24 देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ शिवानी। भोजपुरी के पावर स्टार pawan singh क्या karakat से चुनाव इसलिए लड़ना चाहते हैं ताकि BJP से बैक सपोर्ट मिल सके? यह बहुत बड़ा सवाल खड़ा हो रहा है। pawan singh ने इस बार चुनाव लड़ने का मन बनाया है। उन्होंने karakat seat से चुनाव लड़ने की घोषणा की थी। कई दिनों से यह सस्पेंस बरकरार था कि वह बिहार में karakat सीट से ही क्यों चुनाव लड़ रहे हैं। अब इस पर उन्होंने खुद जवाब दिया है। इसके साथ ही उन्होंने यह भी स्पष्ट कर दिया है कि किसकी सलाह पर उन्होंने यह सीट यानी karakat सीट चुनी है। उन्होंने बताया है कि मैंने लड़ने को लेकर अपने मित्रों के मित्रों के साथ सलाह किया। साथ ही उन्होंने ये भी बताया कि उनके दोस्त, दोस्तों ने कहा था कि karakat ही एकमात्र ऐसा सीट है जहां विकास नहीं हुआ है। pawan singh ने कहा कि जब से मैंने ट्वीट किया है तब से कई लोग आकर मुझे बता रहे हैं कि karakat सीट पर विकास कतई नहीं हुआ है। मैंने अपने चाचा और भाइयों से सुन रहा हूं कि लोग यहां जब काम नहीं होता है तब आते हैं, इसके बाद नजर तक नहीं आते हैं। उन्होंने आगे कहा कि karakat क्षेत्र के लोग खुद दिखाते हैं कि karakat में क्या-क्या काम नहीं हुआ है। कई जगहों पर सड़क और पुलिया का काम रुका हुआ है। यही सब सोचकर मैंने यह निर्णय लिया कि मैं karakat से ही चुनाव लड़ूंगा। मेरी मां ने karakat की जनता को मुझे सौंप दिया है। ये बात pawan singh ने कहा है। pawan singh ने आगे कहा है कि कहीं ना कहीं उम्मीद था कि भाजपा उन्हें कहीं और से टिकट दे देगी, लेकिन pawan singh ये सोचते ही रह गए। हालांकि आपको बता दें कि कुछ देर पहले भाजपा ने लोकसभा उम्मीदवारों की जो आखिरी लिस्ट है वो भी जारी कर दी और उसके बाद से सारा सस्पेंस जो था, अटकलबाजी जो थी, इस पर विराम लग गया है। बता दें आपको कि pawan singh ने karakat लोकसभा के विभिन्न गांवों में जनसंपर्क अभियान चलाया। यहां जनता का उनको खूब आशीर्वाद, स्नेह, प्रेम मिला और इस बात से एक बात स्पष्ट है कि आगामी 1 जून को होने वाले मतदान में karakat लोकसभा के सम्मानित मतदाताओं द्वारा बदलाव किया जाएगा। दरअसल भोजपुरी इंडस्ट्री में लोग pawan singh को पावर स्टार कहा कहते हैं और यही कारण है कि उनके हर काम में पावर जुड़ जाता है। ऐसे में लोग पूछ रहे हैं कि pawan singh को कहां से पावर मिल रहा है, क्योंकि एनडीए के साथ-साथ महागठबंधन को भी चैलेंज कर रहे हैं pawan singh. आम लोगों के साथ-साथ pawan singh के सियासी विरोधी भी इस सवाल का जवाब जानना चाहते हैं। कुछ तो ये भी कह रहे हैं कि जहां से pawan singh आए हैं यानी आरा से, वहां से उन्हें पावर मिल रहा है। हालांकि pawan singh कहते हैं कि जिसके पास मां का आशीर्वाद हो और जनता का जनार्दन का साथ हो, उसे कौन हरा सकता है। सोशल मीडिया पर karakat के साथ साथ pawan singh ट्रेंड करने लगे हैं। आपको बता दें कि फैंस के साथ साथ विरोधी भी कहने लगे हैं कि karakat में माहौल बदल गया है, अब यहां रेस में आगे pawan singh है। pawan singh ने कहा था कि मैं BJP का सिपाही हूं। BJP की तरफ से टिकट नहीं मिलने के बाद pawan singh ने ऐलान किया कि karakat से चुनाव लड़ेंगे, लेकिन एनडीए के प्रत्याशी upendrakushwaha भी मैदान में है। सवाल उठ रहा है कि BJP से क्या pawan singh को सपोर्ट मिल रहा है, क्योंकि जैसा कि आप देख सकते हैं कि pawan singh bjp के खिलाफ एक भी शब्द बोलते हुए नजर नहीं आ रहे हैं। इतना ही नहीं, पीएम मोदी की तारीफ करने से भी पीछे नहीं हट रहे हैं। तो ऐसे में सवाल जनता उठा रही है कि क्या pawan singh को BJP का सपोर्ट मिल रहा है या BJP से सपोर्ट ले रहे हैं, क्योंकि मनीष कश्यप जैसे ही BJP में को ज्वाइन किए उसके बाद से यह साफ दिखने लगा है कि मनोज तिवारी चाहे तो कहीं pawan singh को BJP में ना शामिल करवा ले। हालांकि इस मामले को लेकर लगातार कयासबाजी जारी है। वैसे तो आपको बता दें कि मनोज तिवारी ने साफ कहा था कि pawan singh को मनाएंगे, उनसे बात करेंगे। हालांकि pawan singh हाल ही के इंटरव्यू में उन्होंने कहा है कि मैं चुनाव से अपने कदम पीछे नहीं रखने वाला हूं। हालांकि ये मान सम्मान का भी बात है और मां का आशीर्वाद साथ में है और जनता साथ में है, तो ऐसे में चुनाव लड़ने में कोई तकलीफ नहीं है। हालांकि रोड शो जो pawan singh ने किया है उसे देखकर अनुमान साफा लगाया जा रहा है कि, अ, karakat lok sabha seat पर हवा किसकी तरफ रुख ले चुकी है। तमाम बातों को देखते हुए आपकी क्या कुछ राय है, आप हमारे कमेंट बॉक्स सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। चुनावी मुद्दों को लेकर अपनी राय विचार भी हमारे कमेंट बॉक्स सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को आप हमारे YouTube चैनल ek news24 पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए। मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।